अच्छा में का अच्छा उसकार दोस्तों हमारे यूटुब चैनल घरलूप आए में आप सभी का हर्दी आगत है आज वे अचल टॉपिक आपके लिए लेकर आया हूँ नवरात्री के विशेश टॉपिक है दोस्तों नवरात्री में विशेश फलहारी वेंजन पॉस्टिक और लाजवाब मीठिम मखाने यहां दोस्तों अक्सर लोग आलू और मुंफली दाने वगरा तो खाते हैं लेकिन आज मैं आपको एक विशेश फलहारी बताने वाला हूं अगर आप जाना चाहते हैं तो हमारे वीडियो उपाये दी तक सब्सक्राइब में किया तो दोस्तों गरते विशेश फलहारी बेंजन पॉस्टिक और लाजवाब मीठें मखाने हैं नौरात्री में मा नौ दिन उपवास रखने की परंपरा है उपवास शक्ति की साद आराधना और इच्छाओं पर सयम के उद्देश से किया जाता है उपवास में भी जादतर व्यंजन आलू साबुद दाने और मुंफली दाने से बनते हैं आईए इन इस नौरात्री पर बनाते हैं कुछ खाश विसेश व्यंजन और हम आपको बताते हैं इसके लिए क्या-क्या सामागर चाहिए 200 ग्राम मखाना को घी में भून ले अब सुखे नारियल के गोले को पदले पदले लंबे तुकले में काटकर गरी तैयार करे इन्हें भी हल्का सा भून ले ततपष्याद कढ़ाही में शकर और थोड़ा सा पानी डालकर I चासनी बना ले जब चासनी का तार ठीक प्रकार से हो जाए तब इसमें मखाने वनारियल की गरी डालकर बराबर से चलाते रहें और जब गाढ़ा हो जाए तो आज को बंद कर दे अब इसे अच्छी तरह मिलाएं वह बड़े बरतन में फैला कर रख दे जब यह ठंडा हो जा बरत के दिनों में उपयोग में जरूर लाएं तो दोस्तों आशा करता हूं मेरे द्वार दीगे यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आप भी इस मिठी और लाजवाब पॉस्टिक माखाने को बनाकर जरूर सेवन करेंगे और मा का आशिरवाद पाएंगे और दो देंगे आपको और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना न भूला और दोस्तों मैं आपको बता दो अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल घरीलू उपाए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों इसे तो सब्सक्राइब कर क्योंकि चैनल पर हम आपके लिए आपके लिए आपके लिए आपके लिए जो आपके जीवन को सरवसुफ में बनाने बहुत ही कारगा साबिस होते हैं तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल घरीली उपाए तो सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं एक लिए वीडियो में ऐसे एकसाइटिन टॉपिक से साथ नमस्कार दोस्तों